नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg saptahikRashifal। अगस्त महीने का
ये तीसरा सप्ताह।
आपके लिए कैसा रहेगा पहले जानते हैं ग्रहों की चाल क्या कह रहे हैं। सूर्य Singh Rashi में गोचर करते हुए बुधादित्य राजयोग बनाएँगे। बुध पहले से ही Singh Rashi में विराजमान है और सूर्य बुध Singh Rashi में युति से बुधादित्य राजयोग बनेगा। अगर हम चंद्रमा की बात करें तो सप्ताह के प्रारंभ में तुला राशि 12 अगस्त को 12:55 रात से वृश्चिक राशि, क्रमशः धनु राशि और फिर मकर राशि में गोचर करेंगे। सूर्य शुरुआत में कर्क राशि में है। 17 अगस्त की तड़के वो Singh Rashi में गोचर करेंगे। पूरे सप्ताह मंगल और गुरु वृषभ राशि में, शुक्र Singh Rashi में, वक्री बुध Singh Rashi में और वक्री शनि कुंभ राशि में रहेंगे। वक्री राहु मीन राशि में गोचर करेंगे। इन्हीं ग्रहों की चाल के आधार पर हम साप्ताहिक राशिफल की बात करेंगे। Singh Rashi, यह सप्ताह स्वास्थ्य के मामलों में बहुत अच्छा नहीं है। सप्ताह की शुरुआत में अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें और बेवजह का तनाव थोड़ा हो सकता है, इसका ख्याल रखिएगा। बेवजह का पैसा खर्च हो सकता है, खासकर स्वास्थ्य के मामलों में थोड़ी भाग दौड़ हो सकती है, तो परेशानी दिख रही है। ऐसे में करियर में भी लापरवाही ना करें। अगर कहीं कोई साइन करना है, लिखा पढ़ी करना है, तो उसमें भी बहुत संभल कर ही पढ़ लिख कर फिर आगे बढ़िए, गड़बड़ी मत कीजिएगा। शांति बनाए रखें, इस सप्ताह को शांति से बीत जाने दें। लेकिन अगर हम धन की बात करें तो धन के मैनेजमेंट पर थोड़ा ध्यान रखेंगे तो अच्छा रहेगा। पूरे सप्ताह माता रानी को लौंग अर्पित करें, उनको लाल पुष्प अर्पित करें, तो बहुत हद तक चीज़ें स्थिर रहेगी। तो शुरुआत उतार चढ़ाव से भरा रहेगा, लेकिन उत्तरार्ध में कुछ चीज़ें अच्छी होती हुई नजर आएँगी। किसी कार्य में मनचाही सफलता ना मिले तो निराश मत होइए, बल्कि प्रयास करते रहिए। सप्ताह के शुरुआत में करियर कारोबार को लेकर आप बहुत व्यस्त रहेंगे। अचानक से बहुत सारे खर्चे आपके माथे पर आ सकते हैं और इस कारण उधार लेना पड़ सकता है, थोड़ी भाग दौड़ है। हालाँकि मध्य में करियर कारोबार में जो भी गलती की है उसको सुधारने का मौका मिलेगा, सकारात्मक परिणाम मिलेंगे और समस्याओं का समाधान भी आप ढूँढने में सफल रहेंगे। जो लोग विद्यार्थी हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, सप्ताह के उत्तरार्ध में शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। रिश्ते नाते को बेहतर बनाने के लिए आप अपने विचार को थोपने का प्रयास ना करें और मध्य में आपका परिवार के किसी सदस्य के साथ मतभेद हो सकता है, जिसके कारण कुछ लोग से उचित दूरी आप बनाते दिख रहे हैं। प्रेम संबंध सामान्य रहेगा, कठिन समय में लब का साथ मिलेगा। वैवाहिक जीवन हालाँकि उत्तम है, लेकिन अपने खान पान का ध्यान रखें, स्वास्थ्य का ध्यान रखें तो ज़्यादा अच्छा है।
आत्मविश्वास सप्ताह के अंत में आपका एक बार फिर से लौटेगा, जमा पूंजी बढ़ेगी, नौकरी की स्थिति फिर से बढ़िया होंगी और मुनाफा व्यापारी भाइयों को भी होगा। आनंद खुशियों के पल गुजारते दिखेंगे, तो यानी कि पूरे सप्ताह जो टेंशन थी वो बहुत हद तक कम होगा। तो जीवन के रास्ते में आगे बढ़ेंगे, लेकिन अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए, तेरह और चौदह अगस्त किसी भी कार्य में आपको जल्दबाजी नहीं करना है और थोड़ा सा जीवन साथी के स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी परेशानी होगी, थोड़ा सावधानी रखिएगा। कोर्ट कचहरी के कार्यों में भी आपको थोड़ा सावधानी सतर्कता रखना होगा। हम आपसे विदा लेंगे, धन्यवाद।